Hello guys, welcome to my YouTube channel My Tricks Official. तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा आपके भी प्ले स्टोर पर नो इंटरनेट कनेक्शन कुछ इस तरह की प्रॉब्लम दिखा रहा है, तो कैसे आप लोगों को इस प्रॉब्लम को फिक्स करना है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरे इंटरनेट अच्छी तरह से चल रही है, पर फिर भी यहाँ पर ट्राई अगेन की ऑप्शन आ रहा है, मतलब प्रॉब्लम आ रहा है। और यहाँ पर लिखा है no internet connection, make sure wifi और mobile data is turn on then try again. मतलब मेरे इंटरनेट पूरी अच्छी तरह चल रही है, फिर भी ये प्ले स्टोर ओपन नहीं हो रहा है। तो कैसे आप लोगों को इस प्रॉब्लम को फिक्स करना है आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो वीडियो को पूरी एंड तक देखना। वीडियो को शुरू करने से पहले अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो पे लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप लोग चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, जैसे आप प्ले स्टोर की ऐप्स को ओपन करते हो तो ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर ट्राई अगेन की ऑप्शन शो हो रहा है, मतलब प्रॉब्लम दिखा रहा है। तो ये प्रॉब्लम क्या है और इसके सोल्यूशन क्या है, उसके लिए आप लोगों को फिक्स करने के लिए क्या करना होगा, आप लोगों को पूरी बैक आ जाना है, ठीक है। मोबाइल की होम पेज पर आना है। मोबाइल के होम पेज पर आने के बाद आपको मोबाइल के सेटिंग को ओपन कर लेना है। मोबाइल के सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको यहाँ से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर ऐप्स की ऑप्शन मिल जाएगी, ठीक है। तो आप लोगों को ऐप्स की ऑप्शन पर जाना है और इस पर जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पर फिर से मैनेज ऐप की ऑप्शन पर जाना है। उसके बाद आपके फ़ोन पर जितने भी ऐप्स है वो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ से आप लोगों को गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मुझे यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर मिल चुका है। तो आप लोगों को गूगल प्ले स्टोर को ढूंढना है। तो फिर भी आप लोगों को गूगल प्ले स्टोर नहीं मिल रहा है तो ऊपर आप लोगों को यहाँ पर सर्च की ऑप्शन मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को सर्च करना है गूगल प्ले स्टोर, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे आप गूगल प्ले स्टोर सर्च करोगे तो यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगी गूगल प्ले स्टोर। तो आप लोगों को इसे ओपन कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद गूगल प्ले स्टोर की ऐप्स इन्फो खुल के आ जाएगी। तो फिर भी आप लोगों को ये गूगल प्ले स्टोर नहीं मिल रहा है तो आप लोगों को मैं एक और ट्रिक बता देता हूँ। उसके लिए आप लोगों को पूरी होम पेज पर आना है। तो उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर जहाँ पर आपकी होम स्क्रीन पर आप लोगों को प्ले स्टोर देखने को मिल जाएगी, तो आप लोगों को इसे प्रेस कर कर होल्ड कर कर रखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ऐप इन्फो खुल के आ जाएगी। तो आप लोगों को इस पर क्लिक करके उसके ऑप्शन पर जाना है, ठीक है। इस पर जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पर क्या करना है, आप लोगों को सबसे पहले तो यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर रेस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेज की ऑप्शन मिल जाएगी, ठीक है। तो आप लोगों को इसे ऑन करना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो mobile data SIM one, mobile data SIM two. तो आप लोगों को क्या करना है, इस दोनों ऑप्शन को टिक करना है, ठीक है। इसी तरह आप लोगों को टिक करना है, दोनों ऑप्शन का आप लोगों को इसी तरह टिक करना है। उसके बाद ओके कर देना है। अगर आपके फ़ोन पर ऑलरेडी ये टिक है तो आप लोगों को कुछ नहीं करना है। अगर ये ऑन नहीं है तो आप लोगों को इसे एनेबल कर देना है, ठीक है। दोनों को एनेबल कर देना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को फिर से क्या करना है, ऊपर आप लोगों को स्टोरेज की ऑप्शन मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो स्टोरेज। तो आप लोगों को इस स्टोरेज के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगी क्लियर डाटा की, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो क्लियर डाटा की ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएगी। तो आप लोगों को सिंपली जितने भी गूगल प्ले स्टोर की डाटा है वो पूरी तरह से क्लियर कर देना है।
तो यहाँ से मैं सिंपली क्लियर ऑल डाटा की ऑप्शन पर क्लिक करके इसके जितने भी डाटा है सब क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैंने डाटा को डिलीट कर दिए। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को पूरी बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अगर आपके फ़ोन पर ये प्ले स्टोर को पूरी तरह से रिफ्रेश कर देना है, ठीक है। रिफ्रेश करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, फिर से आप लोगों को प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ टाइम यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, वेट करना है। वेट करने के बाद अगर आपके प्ले स्टोर ओपन नहीं हो रहा है तो आप लोगों को एक बार रिबूट कर लेना है, ठीक है। आपके फ़ोन को रिबूट कर लेना है। रिबूट करने के बाद उसके बाद तो फिर से आप लोगों को प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपके प्ले स्टोर जो है पूरी तरह से प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। वो ट्राई अगेन की प्रॉब्लम आता था, बट उसके बाद आप लोगों को फ़ोन पर मतलब प्ले स्टोर पर वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके बाद आप चाहो तो किसी भी ऐप्स को आप यहाँ से अपडेट कर सकते हो, या फिर आप किसी एक गेम को डाउनलोड करना चाहते हो तो गेम को भी डाउनलोड कर सकते हो। तो इसी तरह अगर आपके फ़ोन पर प्ले स्टोर ओपन नहीं हो रहा है तो इसी तरह आप फिक्स कर सकते हो। वीडियो को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप लोग चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching.